सभी को नमस्कार, जय हिंद और एक बार फिर से आपका SSC lab पर बहुत बहुत स्वागत मेरे यानी उत्कर्ष अग्रवाल के साथ। तो आज के सेशन में SSC stenographer 2024 से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी आप लोग को इस वीडियो में मैं प्रोवाइड करने जा रहा हूं। जो भी आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं कि सर इसके फॉर्म कब तक आएंगे, कौन-कौन सी इसमें पोस्ट होती है एंड SELECTION PROCESS क्या होता है, इन सभी का उत्तर मैं करूंगा वीडियो में। इन सब पॉइंट्स पे आप लोग का जो है मैंने फोकस किया हुआ है, तो एक बार प्रीव्यू आप लोग देख लीजिएगा। यहाँ पे अगर कोई पॉइंट आपको स्पेसिफिक जानना है तो आप लोग डायरेक्टली उस पर स्किप भी कर सकते हैं। एग्जाम फॉर्म कब आएंगे सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे, ठीक है। आपकी कौन-कौन सी पोस्ट होती है, क्या सैलरी होती है, क्या ग्रेड पे होता है, ग्र-, अ, grade C and grade D क्या है, इनके बारे में आपको बताऊंगा मैं। फिर क्या यहाँ पर एज का क्राइटेरिया होता है, ठीक है, कितने वर्ष से कितने वर्ष के बीच में जो है स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे कैंडिडेट्स। फिर क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए, एग्जाम पैटर्न क्या होता है कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम का, कौन-कौन से आपके सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, पूरा पेपर पैटर्न जो हो गया यहाँ पे डिस्कस आपका होगा। इसके बाद सिलेबस, ठीक है, जो भी हमारे सेक्शंस आते हैं उसमें क्या सिलेबस है ये भी मैं यहाँ पर बताऊंगा। Then जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर है स्किल टेस्ट, जिसके बारे में सभी यार कंफ्यूज रहते हैं कि शॉर्ट हैंड क्या होती है, उसके बारे में डिटेल में आप लोग को जानकारी यहाँ पे देखने को मिलेगी। एंड फिर प्रीवियस ईयर में क्या कट ऑफ रही थी 2023 में क-, अ, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम की, ये ये पॉइंट्स पर हम लोग जो है चर्चा करने जा रहे हैं, ठीक है। तो चलो let's begin. सबसे पहले देखते हैं कि जो हमारा ऑफिशियल कैलेंडर है एसएससी का 2024, उसके हिसाब से जो stenographer grade C and grade D है, इसका एग्जामिनेशन फॉर्म जो है एडवर्टीजमेंट कब आउट होगा, तो सीधे सीधे आप देख सकते हैं कि 26 जुलाई 2024, ठीक है, आज 20 तारीख है, यानी कि एक हफ्ते के भीतर हमें उम्मीद है कि इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो भरने की प्रक्रिया चालू हो जाएगी। एंड अगर इसी के हिसाब से हम लोग चले तो लगभग एक महीना मिलता है, 26 जुलाई से 24 अगस्त, इस एक महीने में जो है आप लोग ये वाला फॉर्म पूरा भर पाएंगे। फिर जो एग्जाम की एक्सपेक्टेड डेट है, अगेन ये टेंटेटिव होता है, थोड़ा बहुत जो है आगे पीछे हो सकती हैं डेट्स, लेकिन कैलेंडर के हिसाब से हमारा जो एक्सपेक्टेड पेपर है वो अक्टूबर से नवंबर में होगा, यानी कि अभी आप लोग के पास जुलाई चल रहा है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, 4 से 5 महीने मान सकते हैं कि इसके लिए प्रिपरेशन के हैं, ठीक है। अब मैं बात करूं कि यहां पर दो पार्ट्स में हम लोगों का डिवाइडेड होता है एग्जाम, एक grade C and grade D, ठीक है। ग्रेड सी में जो नंबर ऑफ वैकेंसीज होती है वो कम होती है क्योंकि इसकी सैलरी ज्यादा है। यहाँ पे आपका 4200 एंड 4600 पे ग्रेड्स की आप लोग को जॉब मिलती है, ठीक है। अगर मैं इन हैंड सैलरी की बात करूं तो कहीं 51,000 से 56,000 ये जो है आपकी सैलरी हो गई। फिर ग्रेड डी, इसमें नंबर ऑफ जो पोस्ट होती है वो ज्यादा होती है, इसमें आप लोग का 2400 जो है पे ग्रेड ये अप्लाई होता है। एंड पिछले वर्ष में क्या-क्या जो है वैकेंसीज रही थी एक बार ये भी आप लोग को मैं दिखा दूं ताकि आपको आइडिया रहे। 2023 का जो प्रॉपर नोटिफिकेशन है वो भी मैं यहाँ पर लाया हूं, है ना। आप देख सकते हैं यहाँ पर tentative vacancies for grade C, ये लास्ट ईयर का है 2023, क्योंकि अभी इस साल की जो है नोटिफिकेशन नहीं आई। तो इसे देख लेते हैं कि हमारे क्या-क्या डिपार्टमेंट्स होते हैं एंड, अ, जो ग्रेड पे था हर डिपार्टमेंट में क्या-क्या होता है। आप देख सकते हैं ग्रेड सी में यहाँ पे 4600 ग्रेड पे है central administrative tribunal for stenographers only, ठीक है। 4200 ग्रेड पे, 4600 ग्रेड पे, इस पे आप देख सकते हैं हमारी होती है। टोटल वैकेंसीज यहाँ पे लास्ट ईयर कितनी थी हम लोगों की, टोटल वैकेंसीज इस वाले कॉलम से आप देखेंगे तो ये हमारी थी 93। इसमें कम वैकेंसीज होती है क्योंकि काफी हाई ग्रेड पे होता है, ठीक है। बहुत सारी एसएससी सीजीएल की जॉब से ऊपर ग्रेड पे यहाँ पर है, है ना। फिर ग्रेड डी के लिए देख लेते हैं कि टोटल वैकेंसीज किस कितनी थी। यहाँ पे 2400 जो है ये हमारा ग्रेड पे होता है, है ना। तो टोटल वैकेंसीज यहाँ पर हम लोग की जो निकल कर आ रही है वो है 1140। अब एक एक करके इसके बारे में चलो डिस्कस करना हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करूं तो लगभग 36,000 से 40,000 तक जो है ये आपकी स्टार्टिंग सैलरी होती है। और अगर मैं इसकी बात करूं तो आपकी 51,000 से 56,000 तक जो होती है ये स्टार्टिंग की सैलरी होती है, ठीक है। और जो आपको अलाउंसेस मिलते हैं वो सारी चीजें इसमें इंक्लूडेड होती हैं, है ना। अब भाई मैं बात करूं कि यहाँ पर नॉर्मल स्टूडेंट्स जो एसएससी सीजीएल की प्रिपरेशन करते हैं, सीएचएसएल की या फिर एसएससी से रिलेटेड कोई भी एग्जाम, सीपीओ हो गया, जो कंप्यूटर बेस वाला होता है एग्जाम टीयर 1, उसको तो सभी स्टूडेंट्स क्वालिफाई कर लेते हैं, लेकिन जो एक्चुअल जहां पर बच्चे एलिमिनेट होते हैं वो इसका स्किल टेस्ट, क्योंकि यहाँ पर आपको शॉर्ट हैंड आनी चाहिए। स्टेनोग्राफी एक लैंग्वेज है जो कि आपको सीखनी पड़ती है, तो अगर आप लोगों ने सीखी हुई है स्टेनोग्राफी, शॉर्ट हैंड आपको आता है, ये आपके लिए यार गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। क्योंकि अगर मैं यहाँ पर बात करूं कि लगभग मान के चलिए एक बार मेरी क्लास थी 1000 स्टूडेंट्स उसमें थे, ठीक है। मैंने एक जनरली ऐसे पूछा कि शॉर्ट हैंड अच्छा बताओ कितने लोगों को आती है, तो 5 से छः, छः लोग ही ऐसे थे जिनको यार शॉर्ट हैंड आती थी। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे कंपटीशन कम हो जाता है स्किल टेस्ट के कारण, ठीक है। अब कौन-कौन इसमें अप्लाई कर सकता है देखते हैं। एज लिमिट जो है ये लास्ट ईयर का है तो उस हिसाब से आप इस पे फोकस कीजिए, ठीक है। अभी इसको रहने दीजिए।
ग्रेड सी के लिए 18 साल से लेके 30 साल तक जो होती है ये हमारी एज लिमिट होती है। स्टेनोग्राफर ग्रेड डी के लिए 18 साल से लेके 27 साल तक की अगर आपकी उम्र है आप अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। एज रिलैक्सेशन कितना कितना मिलता है ये भी दिया गया है। एससी और एससी कैटेगरी के लिए 5 साल का एज रिलैक्सेशन है, ओबीसी के लिए 3 इयर्स का है, ठीक है। Person with disabilities 10 years का रिलैक्सेशन। इसी तरीके से जो है 13 ईयर्स, 15 ईयर, ये सब एज रिलैक्सेशन हम लोग को दिए हैं। एक्स सर्विसमैन के लिए कितना रिलैक्सेशन है यहाँ पर, अगर आप ऑलरेडी किसी गवर्नमेंट जॉब में हैं तो आप लोग के लिए क्या एज रिलैक्सेशन है ये प्रॉपर दिया गया है। Permissible relaxation in upper age limit for group C post only, ठीक है। ये हो गया हमारा, चलो ये ऑलरेडी मैंने बता दिया था। आगे बढ़ते हैं। अब अगर मैं यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो सबसे बेसिक ट्वेल्थ पास यहाँ पर जो है आप होने चाहिए by any board recognise by the government of India, state board या फिर यूनियन टेरिटरी से, ठीक है। अगर आप बारहवीं पास है तो आप इस एग्जाम में अपीयर हो सकते हैं, जैसे कि हमारी एसएससी सीएचएसएल का भी क्राइटेरिया होता है। मैं थोड़ा सा रिलेट करके बताता चलूंगा बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो कि साथ में एसएससी के रिलेटेड एग्जाम्स देते रहते हैं, है ना। तो यहाँ पे आपको बस बारहवीं पास माना गया है, ग्रेजुएट भी जो है ऑफकोर्स अगर ग्रेजुएट है तो तो अपीयर कर ही सकते हैं इसमें। अब स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की मैं बात करूं तो यहाँ पर दो आप लोगों का चरणों में एग्जाम होता है। पहला आपका है टीयर वन, ठीक है, ये रिटन एग्जाम होता है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम। इसमें आपके टोटल तीन सब्जेक्ट आते हैं और सबसे बड़ी बात यार कि इसमें मैथ्स नहीं होती, ठीक है। तो जो भी बच्चे मैथ्स से घबराते हैं, मैथ्स उनका वीक पॉइंट था, ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकती है अगर शॉर्ट हैंड आपको आती है तो, ठीक है, क्योंकि इस पेपर में मैथ्स नहीं आती है। आपके केवल तीन सेक्शंस होते हैं, reasoning, general intelligence and reasoning हो गया, general awareness, English language and comprehension. तो अगर आप एग्जाम के लिए ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे थे, जैसे मान लीजिए सीजीएल को टारगेट कर रहे हैं, सीएचएसएल को टारगेट कर रहे हैं, तो जो सिलेबस वहां पे है ऑलमोस्ट वही सिलेबस आप लोग का स्टेनोग्राफर में भी देखने को मिलता है, ठीक है। अब कितने कितने क्वेश्चंस रहते हैं, पचास क्वेश्चन रहते हैं आपके रीजनिंग के, ये पचास मार्क्स के होते हैं, प्लस वन हर क्वेश्चन के लिए होता है। जनरल अवेयरनेस के भी पचास क्वेश्चन रहते हैं पचास मार्क्स के। एंड इंग्लिश यहाँ पे सबसे ज्यादा अहम रोल प्ले करता है। इंग्लिश के भाई आपके यहाँ पर सौ क्वेश्चंस आते हैं जो कि हमारे टोटल सौ मार्क्स के होते हैं, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस की मैं बात करूं तो दो सौ क्वेश्चन हो गए और समय आप लोग को यहाँ पर दिया जाता है दो घंटे का। रिटर्न केवल एक पेपर होता है, रिटर्न में और कोई टीयर टू नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे दिया गया है question paper will be objective, English Hindi में होता है। यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग होती है equal to one third of the marks, plus one मिलेगा आप लोगों को सही का, एंड नेगेटिव वन बाई थ्री या फिर पॉइंट थ्री थ्री आपका हो जाएगा हर गलत आंसर के लिए, ओके। तो ये हम लोग को यहां पर दिया गया था।
ठीक है। अब इसमें मैं बात करूं, एक बार सिलेबस आप लोग को यहाँ पे दिखाता हूं। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का वही सारा हमारा सिलेबस है जो कि नॉर्मली एसएससी के पेपर में होता है। आपकी वर्बल, नॉन वर्बल रीजनिंग यहाँ पे दोनों पूछी जाती है, ठीक है। Arithmetical number series, non verbal reasoning, ये सारी वही चीजें हैं। इसी तरीके से जनरल अवेयरनेस का भी जो हमारा सिलेबस है वो सेम होता है। आप यहाँ से देख सकते हैं कि current affairs, history, geography, economics, polity, science, ठीक है, ये सारे हमारे जो चीजें हैं इसमें भी इंक्लूडेड होती है। मैथ्स क्योंकि आता नहीं है और इंग्लिश में आपको मालूम है कि यहाँ पे सिलेबस में आपका इंग्लिश लैंग्वेज, वोकैबुलरी, ठीक है, grammar, sentence structure, synonyms, antonyms और ऑफ कोर्स आपका जो है कॉम्प्रिहेंशन वो इसमें यहाँ पर आता है। ये हो गई यहाँ पर सिलेबस की बातचीत। अच्छा, एक चीज मैं आपको बताऊं कि मैंने जब इसका पेपर देखा था 2023 का, तो अगर चलिए एक बार रीजनिंग की बात करते हैं। रीजनिंग में जो क्वेश्चंस होते हैं वो मॉडरेट से डिफिकल्ट लेवल के होते हैं। तो अगर आप यहाँ पर एग्जाम के लिए अपीयर होंगे, बेस्ट आप लोग के लिए क्या रहेगा कि देखो प्रीवियस ईयर में किस तरीके के क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। मुझे मालूम है कि बहुत सारे स्टूडेंट ऑलरेडी जो रिलेटेड एग्जाम्स है उसमें अपीयर कर रहे हैं, लेकिन उससे थोड़ी सी डिफिकल्ट लेवल की रीजनिंग यहाँ पर पूछी जाती है क्योंकि यार मैथ्स नहीं आ रही, इसका एकमात्र यही कारण है। मैथ्स आता है तो अच्छा एक जो है कैटेगराइजेशन हो जाता है कि यार मैथ्स है, रीजनिंग अगर दोनों किसी की स्ट्रॉन्ग है तो वो सिलेक्शन यहाँ पे डिजर्व करता है। लेकिन यहाँ पे क्योंकि मैथ्स नहीं थी तो रीजनिंग को थोड़ा सा डिफिकल्ट लेवल का यहाँ पर बनाया गया है। अगर आप क्वेश्चन देखेंगे तो टाइम टेकिंग होते हैं, नंबर सीरीज देख लीजिए, ठीक है, आपके एनालॉगी वाले सवाल आपको थोड़ा सा फंसा सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए टारगेटेड प्रिपरेशन की जरूरत होती है जो कि स्टेनोग्राफर के क्वेश्चन से रिलेटेड ही आप लोग की होगी, है ना। इसका कंप्लीट कोर्स भी है, वो मैं बताऊंगा आपको बाद में, ठीक है। फिलहाल again general awareness and English, इसमें वो कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं है। जो फर्क था वो मैंने आपको बता दिया रीजनिंग में है, एंड इसका कारण भी क्या, क्योंकि मैथ्स नहीं आती, इस वजह से रीजनिंग से, रीजनिंग के माध्यम से ही एग्जामिनर को जो है आपको परखना पड़ेगा कि आप यार वेल डिजर्विंग है या फिर नहीं, ओके। तो ये हो गया हमारा सिलेबस डिस्कशन। अब यार मेन बारी आती है जिसके लिए सबको इंतजार था, जो हमारा स्किल टेस्ट होता है, ठीक है, स्किल टेस्ट। क्योंकि टीयर वन मैं बता रहा हूं कि एक बार मान लीजिए आपका क्वालिफाई हो भी गया ना, मैक्सिमम स्टूडेंट जो छटते हैं वो स्किल टेस्ट में, क्योंकि इसके लिए शॉर्ट हैंड आनी चाहिए। अब शॉर्ट हैंड क्या होती है, एक अलग यार आप लोगों की लैंग्वेज होती है। मैं एक आपको दिखाता हूं, आपके सामने ये इमेज लगी हुई है, तो ये शॉर्ट हैंड है, ठीक है।
जैसे आपने देखा होगा कि यार पहले के ज़माने में न्यूज़ रिपोर्टर जो होते थे एक छोटा सा नोटपैड रखते थे और उस पर इतनी तेज़ी से लिखते रहते थे ना, तो वो शॉर्ट हैंड ही होती है। अब आजकल तो ज़माना बदल गया, सीधे आपने टेप रिकॉर्डर चला दिया, ठीक है, उसमें रिकॉर्ड हो जाती है वॉइस, ठीक है, वीडियो आपके पास कैमरा रहता है, आपने वीडियो बना लिया। लेकिन पहले जो है शॉर्ट हैंड ही होता था, क्योंकि कोई अगर तेज़ी से बोल रहा है, जैसे कि मान लीजिए मैं कोई भी सेंटेंस इंग्लिश में या फिर हिंदी में बोल रहा हूँ, एक साथ सब लिखना पॉसिबल नहीं है, तो ये शॉर्ट हैंड भाषा होती है, ये कुछ जिब्रिश नहीं लिखी हुई है। आप समझ ले, ये मत समझ लीजिएगा कि सर ने कुछ भी लिख दिया है, ये सब एक्चुअल सिंबल्स है जो कि सीखने पड़ते हैं, ठीक है। तभी मैं कह रहा हूँ कि शॉर्ट हैंड जिसको आता है वो इस पेपर में राजा है, समझ गए भाई। आप भले जितना तेज हो रीजनिंग में, जनरल साइंस में, लेकिन अगर शॉर्ट हैंड नहीं आती तो आपका फाइनली सिलेक्शन नहीं होगा, ये सीखनी पड़ती है यहाँ पे। अब किस तरीके से आपका स्किल टेस्ट होता है इसके बारे में मैं बता दूं, ठीक है, और अभी ये भी बताऊंगा कि मेरिट लिस्ट किसके आधार पे बनती है, ठीक है। सब यहाँ पे अभी रुके रहिएगा एंड तक। देखो, candidate who are shortlisted in computer based exam, जो कि अभी हमारा हुआ था, will be required to appear in skill test for stenography. ये मैंडेटरी होता है, ऑप्शनल नहीं है आपका। अब यहाँ पे होता क्या है कि एक डिक्टेशन 10 मिनट का आपको दिया जाएगा, इंग्लिश या फिर हिंदी में, या जो भी आपने ऑप्ट किया हुआ है। जैसे कि मान लीजिए मैं स्पोक्स पर्सन हूं, जब आप सेंटर गए तो 10 मिनट का आपको डिक्टेशन जो है वो दिया जाएगा। और डिक्टेशन की स्पीड क्या होगी वो भी हमको दिया गया है कि इंग्लिश के लिए जो है वो 100 वर्ड्स पर मिनट होती है, यानी कि एक मिनट में 100 वर्ड्स यार बोल दिए जाएंगे। आपको शॉर्ट हैंड से लिखना पड़ेगा, पूरा पूरा वो लिखना पॉसिबल नहीं होता सेंटेंस, आप लोगों को शॉर्ट हैंड के थ्रू ही लिखना पड़ता है। जो भी सिंबल्स उसमें होते हैं वो आने चाहिए आपको। और हिंदी के लिए जो यहाँ पर स्पीड रहेगी, अच्छा पहले मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे 100 वर्ड्स पर मिनट रहेगी for the post of stenographer grade C and 80 words per minute रहेगी for the post of stenographer grade D, ठीक है। ये आप लोग का यहां पर हो गया। फिर एक बार डिक्टेशन कंप्लीट हो गया तो ये आप लोगों को कंप्यूटर में टाइपिंग टाइपिंग भी करनी पड़ेगी, सिर्फ इतना ही शॉर्ट हैंड नहीं था, ठीक है। लेकिन मेन जो होता है सीखने वाली चीज वो शॉर्ट हैंड होती है, क्योंकि टाइपिंग तो यार फिर भी मैक्सिमम सभी लोग जानते हैं। तो 10 मिनट का आपका डिक्टेशन दिया जाएगा, ठीक है। ग्रेड सी और ग्रेड डी के लिए कितने वर्ड्स बोले जाएंगे, 100 वर्ड्स पर मिनट, और वहां पे 80 वर्ड्स पर मिनट, ये हो गया हम लोगों का। फिर ट्रांसक्राइब आपको ये करना होगा कंप्यूटर में, और टाइपिंग के लिए आपको कितना जो है समय दिया जाएगा, यहां पर लिखा हुआ है। टाइम ड्यूरेशन देख लीजिए कि ग्रेड डी इंग्लिश के लिए और ग्रेड सी इंग्लिश के लिए कितनी है टाइम ड्यूरेशन, यहाँ पे 50 मिनट है एंड यहाँ पे आप लोगों का है 40 मिनट। अगर हिंदी के मैं बात करूं तो ग्रेड डी और ग्रेड सी के लिए आपका पैंसठ मिनट यहां पर दिए जाएंगे और 55 मिनट दिए जाएंगे। इसको चलो थोड़ा सा मैं ब्रेक डाउन करके दिखाता हूं, थोड़ी अपनी यहाँ पे गणित लगाई जाए, है ना। देखना वहां पे अगर मैं चलो ग्रेड ग्रेड सी की यहाँ पे बात करूं, आपके एक मिनट में हंड्रेड वर्ड्स रहेंगे, हंड्रेड वर्ड्स डिक्टेट किए जाएंगे और दस मिनट तक आपका ये चलेगा, यानी कि यहाँ पर आपके हो गए एक हज़ार वर्ड्स, ये आपके डिक्टेट होंगे जो कि आपको शॉर्ट हैंड में लिखना होगा। मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ। अब इसको आप लोग को टाइप करना है तो देख लेना कि यहाँ पर मैंने ग्रेड सी चुना हुआ था, हाँ आपको यहाँ पर मिलेंगे चालीस मिनट। ये हजार वर्ड्स टाइप करने के लिए भाई आप लोग को चालीस मिनट मिलेंगे। तो टाइपिंग स्पीड आपकी क्या होगी आप लोग यहां से निकाल सकते हो, ठीक है। कितने वर्ड्स पर मिनट, हजार बटे चालीस आप लोग कर देना, यानी कि ये 25 वर्ड्स पर मिनट निकल कर आ रही है टाइपिंग स्पीड किसके लिए, ग्रेड सी के लिए। इसी तरीके से ग्रेड डी के लिए भी निकाल देंगे, है ना। यहां पर 80 इंटू टेन करेंगे तो हमारे पास 800 वर्ड्स हो जाएंगे। इंग्लिश की अगर मैं बात कर रहा हूं, ये 800 वर्ड्स आपको कितनी देर में टाइप करने होंगे, ठीक है, ये 50 मिनट में टाइप करना होगा। तो बस इसको जब आप लोग 50 से डिवाइड करेंगे ये आपका आ जाएगा लगभग 16 वर्ड्स पर मिनट के बराबर, ठीक है। ये आप लोग की जो है टाइपिंग स्पीड चाहिए होती है। तो ये पूरा लेखा जोखा हो गया हमारे कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम और स्किल टेस्ट का। अब आप लोग का जो मेरिट लिस्ट बनेगी वो किस आधार पर बनेगी ये भी मैं बताने जा रहा हूं। भाई ये जो आप लोगों का होता है स्किल टेस्ट, ये क्वालिफाइंग इन नेचर होता है। एक इसकी कट ऑफ बन जाती है, अगर आप कट ऑफ के ऊपर है तो आप लोग क्वालिफाई कर ले जाओगे। ऐसा नहीं कि उसके आधार पे मेरिट लिस्ट बनेगी। जो आपकी मेरिट लिस्ट होती है वो जो रिटन एग्जाम आपका हुआ था, सॉरी ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर जो हुआ था कंप्यूटर बेस्ड वाला, उसके आधार पर बनेगी, ठीक है। अच्छा हाँ, एक और चीज कि जैसे मान लीजिए आप लोग ने इंग्लिश ऑप्ट करी थी, आप लोग ने पेपर क्वालिफाई कर लिया, तो जो आपका प्रोबेशन पीरियड होता है उसमें आपको हिंदी भी शॉर्ट हैंड जो है वो सीखनी पड़ती है। इसी तरीके से अगर आपने हिंदी ऑप्ट किया था उसमें आप लोग ने पेपर क्वालिफाई कर लिया, लेकिन जो आपका प्रोबेशन होता है उसके दौरान आपको जो है इंग्लिश वाली भी शॉर्ट हैंड सीखनी पड़ेगी। ये बाकायदा दिया गया है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कैंडिडेट्स जिन्होंने हिंदी ऑप्ट किया हुआ था later will be required to learn English stenography and vice versa, यानी कि जिन्होंने इंग्लिश सुना था उनको हिंदी सीखनी पड़ेगी आफ्टर देयर अपॉइंटमेंट। अगर फेल हो गए तो प्रोबेशन के बाद जो है आपको निकाल दिया जाएगा अपने डिपार्टमेंट से, ये बोला गया है। Failing which their probation may not be cleared, है ना, जो भी आपका डिपार्टमेंट ऑर्गेनाइजेशन है उसके आधार पे, ठीक है। चलो ये हमारा हो गया। कहां पर स्किल टेस्ट कंडक्ट होगा, will be held at commissions, regional offices और at other centres as decided by the commission. Okay, अब मोड ऑफ सिलेक्शन में देखो कि चलो इसी के आधार पे आपकी मेरिट लिस्ट बनती है। फिलहाल मैं नीचे वाले पॉइंट्स आपको लोग को यहां पर दिखाता हूं।
ये तो आप लोग को बता ही दिया था कि सीबीई कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम के आधार पे आप लोग क्वालिफाई होंगे स्किल टेस्ट के लिए। अब देखिए skill test is mandatory but qualifying in nature, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ऑफ कोर्स ये कंपलसरी है देना, लेकिन ये केवल क्वालिफाइंग इन नेचर है आप लोग को, ऐसा नहीं कि इसमें सारे के सारे सही करने हैं इसके आधार पर आप लोग का मेरिट लिस्ट बनेगी। ये यहाँ पे पॉइंट जो था ध्यान देने वाला था। फिर commission will fix category wise qualifying standard, जैसे कि आपका नॉर्मल सीजीएल में भी होता है, अगर आपने सीजीएल दिया था तो उसमें भी जो टाइपिंग होती है वो क्वालिफाइंग इन नेचर होती है। इसी तरीके से स्किल टेस्ट जो यहाँ पे ये भी क्वालिफाइंग इन नेचर है, considered for the final selection on the basis of their merit. ये देखिए, ये लास्ट लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। The candidates who qualify the skill test will be considered for final selection on the basis of their merit in the computer based exam. इस पॉइंट की मैं यहां पर जो है बात कर रहा था, और ये लास्ट पॉइंट जो है वही दोबारा से रिपीट करके लिखा गया है। तो अब आपको समझ में आया कि स्टेनोग्राफर में क्यों जो होते हैं बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स अपीयर नहीं करते, क्योंकि उनको शॉर्ट हैंड नहीं आती है। अब अगर मैं बात करूं यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम में लास्ट ईयर कट ऑफ क्या गया था, तो वो भी देख लेते हैं यहाँ पे। ये शॉर्ट हैंड मैंने आपको दिखा दी कि सीखनी पड़ती है। एंड इसके बाद अगर कट ऑफ की हम लोग यहाँ पर बात करें, list one candidates qualified for skill test in stenography for grade C के लिए कट ऑफ जो है कितना गया था, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जो कट ऑफ है वो 147 के पास गया था। ये 2023 का है, पिछले साल का, ठीक है। तो जो आप लोगों को वहां पे 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स के थे ना, उसमें ये कट ऑफ नंबर गया है, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर ग्रेड डी की बात करूं जिसमें ज्यादा पोस्ट होती है, तो इसमें अनरिजर्व कैटेगरी का आप देख सकते हैं कि कट ऑफ जो है ये गया था 131.32 के बराबर, ठीक है। और इसी में देख सकते हैं कि हाँ काफी ज्यादा कैंडिडेट जो है अवेलेबल भी है। चलो, तो ये था हमारा कंप्लीट जानकारी, संपूर्ण जानकारी किसकी, SSC stenographer 2024 की। तो इसके फॉर्म यार अब बहुत ही जल्द आउट होने वाले, एक हफ्ते के अंदर जो है आपके फॉर्म्स आ जाएंगे। अब मुझे उम्मीद है कि आपके मन में यार कोई डाउट नहीं रह गया होगा इस वीडियो के बाद कि मैं इसमें भर सकता हूँ या फिर नहीं, क्या कट ऑफ जाती है, क्या सिलेबस है, कौन-कौन सी चीज़ें इसमें पूछी जाती है। अच्छा, एक और चीज़ मैं बताऊं कि इसमें यार प्रमोशन बहुत जल्दी जल्दी होते हैं, है ना। यहाँ पर जैसे कि सपोज आप लोगों ने मैं बात करूं कि अगर ये ग्रेड डी पे आप लोग ने सिलेक्शन लिया है 2400 ग्रेड पे पे, तो इसमें प्रमोशन जल्दी होते हैं। आप तीन से पांच साल में मैं बता रहा हूं कि जो बयालीस सौ ग्रेड पे था छियालीस सौ ग्रेड पे प्रमोशन करके वहां तक पहुंच सकते हैं। और अगर आपने 4200 या 4600 ग्रेड पे पे डायरेक्टली ज्वाइन किया है तो, तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं इसको लेके। तो काफी अच्छी जॉब है एंड इसकी सैलरी भी काफी है, depending upon city city to city, ठीक है। एक्स सिटी में सबसे ज्यादा सैलरी होगी, वाई सिटी जेड सिटी में जो है उसी हिसाब से सैलरीज का यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन रहता है। तो अब अगर आप लोग सोच रहे हैं इसको देने के लिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, ठीक है, क्योंकि कोई भी एग्जाम से रिलेटेड आपकी इंफॉर्मेशन आती है, कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो गई, आपका फॉर्म डिले हो रहा है या फिर कभी भी आपका एडमिट कार्ड आया, तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर हम लोग इन्फॉर्म करते हैं। एंड हाँ,
इसमें हम लोग जो पूरा 2024 का अपडेटेड अपना रिकॉर्डेड बैच है वो आप लोग को प्रोवाइड कर रहे हैं एंड अगले ढाई से तीन महीनों में पूरा सिलेबस लाइव भी कवर कराएंगे, ठीक है। तो दो दो आप लोग के यहाँ पे डबल बेनिफिट हो रहे हैं। आपको लगता है कि मैं अगर रिकॉर्डेड से करूंगा थोड़ी ज़्यादा स्पीड से कर पाऊंगा, तो आप साइमल्टेनियसली वो भी करिए, और हमारी लाइव क्लासेस जो है वो भी चली रही हैं, इसमें भी पूरा सिलेबस फिनिश होगा, ठीक है। महापैक आपको मिल जाएगा SSC lab पे, ज्वाइन करता है अगर, ज्वाइन अगर करना तो वहां पर जो प्राइस होगा उसमें एक डिस्काउंट चल रहा है हमारा फ्लैट फोर्टी परसेंट का, अगर आप कोड से एनरोलमेंट कराते हो तो, ठीक है। ये नया फीचर है, कोड से कराओगे तभी वाला जो है ऑफर मिलेगा। This is my code U T ten, ठीक है, उत्कर्ष से यू टी टेन। तो अगर इसके थ्रू आप ज्वाइन करोगे you will get forty percent flat discount, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि नहीं मुझको कोई एक एंकर की ज़रूरत है जो कि पकड़ के रखे डे वन से लेके डे सेवेंटी फाइव तक, तो बिल्कुल इसमें जुड़िए। हज़ारों बच्चे आपकी तरह जो है इसमें जुड़ के अपनी तैयारी को और बेहतर बना रहे हैं। बाकी अगर चैनल पे नए थे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरीके की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, ठीक है। मैं और स्ट्रैटेजी सेशंस लाता रहूंगा, ठीक है। Bye bye everyone, see you guys in the next class.